खबर आपको बता दें जो सीधा राजधानी लखनऊ से आ रही है। मायावती ने बड़ा दाव चला है, बीएसपी ने अपना दल के को ऑफर दिया है। पल्लवी पटेल को बीएसपी ने अपने चुनाव चिन्ह पर लड़ने का न्योता दिया है। फूलपुर या इलाहाबाद सीट का ऑफर दिया गया है। इस दौरान अखिलेश ने सपा से अखिलेश ने अपना दल के से गठबंधन में टूट का बयान दिया था, जिसके बाद अब मायावती ने बड़ा दाव चलते हुए अपना दल के को ऑफर दिया है और बसपा के चुनाव चिन्ह पर फूलपुर या इलाहाबाद सीट से चुनाव लड़ने का ऑफर यहां पर पल्लवी पटेल को मायावती ने दिया है। तो बड़ी खबर आपको बता दें जो सीधा लखनऊ से आ रही है, पल्लवी पटेल को बहुजन समाजवादी पार्टी ने अपने चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ने का न्योता दिया है। फूलपुर या इलाहाबाद सीट का ऑफर यहां पर दिया है और अखिलेश ने अपना दल के से गठबंधन टूटने का ऐलान किया था। हमने देखा था बीते दिनों अखिलेश यादव ने बड़ा बयान देते हुए कहा था कि अपना दल के और समाजवादी पार्टी के बीच जो गठबंधन है वो सिर्फ दो हज़ार बाईस तक था, अब कोई गठबंधन नहीं है। जिसके बाद अब मायावती ने बड़ा दाव चलते हुए पल्लवी पटेल को बसपा के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ने का न्योता दिया है।
जब से इंडिया गठबंधन बना है तब से लगातार अपना दल को इंडिया गठबंधन के एक प्रमुख अंग के रूप में न्योता देकर के हमको हर बैठक में बुलाया गया और उस तारतम्य में जो भी हमारा डिस्कशन।
मोहम्मद आसिफ हमारे संवाददाता लखनऊ से लाइव हमारे साथ ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। मोहम्मद आसिफ, जिस तरह से हमने देखा बीते दिनों किस तरह से अखिलेश यादव ने ये ऐलान किया था कि अपना दल के के साथ अब समाजवादी पार्टी का कोई गठबंधन नहीं है, अब इस पर बड़ा दाव चलते हुए मायावती ने बड़ा दाव चला है और उनको न्योता दिया है अपना दल के को कि बसपा के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ सकते हैं। क्या जानकारी आपके पास?
जी बिल्कुल रिया, बता दूं कि जिस तरह से सपा और अपना दल के के बीच दरार आई, पहले अखिलेश यादव ने ऐलान किया कि दो हज़ार बाईस तक ही अपना दल से उनका गठबंधन था।
हम्म
उसके बाद पल्लवी पटेल ने हमला बोलते हुए कहा कि जिस तरह से उन्होंने गठबंधन में शामिल होने का ऐलान किया था और अब जो है जिस तरह से अखिलेश यादव का यह बयान आ रहा है, इसके बाद जो है पल्लवी पटेल ने बड़ा हमला बोलते हुए समाजवादी पार्टी से अलग होने का ऐलान कर दिया और कहा कि जिस तरह से अखिलेश यादव उनके साथ व्यवहार कर रहे हैं वह गलत है।
हम्म
और पल्लवी पटेल ने यह भी कहा कि क्या सपा प्रमुख अखिलेश यादव उनकी विधायकी तो ले सकते हैं, लेकिन जो उनका राजनीतिक मनोबल है, राजनीतिक करियर है, उसे नहीं छीन सकते।
हम्म
इन सब के बीच जो है बसपा सुप्रीमो मायावती ने इस दरार के बीच एंट्री मार दी है। बसपा प्रमुख मायावती ने चरखा दांव चलते हुए जो है पल्लवी पटेल को ऑफर दे दिया और सूत्रों के यहाँ तक भी कहना है कि पहले सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने कहा कि उनके बसपा यानी हाथी के चुनाव निशान पर पल्लवी पटेल फूलपुर फूलपुर या प्रयागराज की किसी भी सीट से चुनाव लड़, लड़ सकती है।
हम्म हम्म
अगर वो अपने यानी कमेरावादी दल से चुनाव लड़ती है तो वह वहां पर जो अपना प्रत्याशी है बसपा का उसे नहीं उतारेंगी।
जी
तो इस इस खबर के बाद जो है यूपी की सियासत एक बार फिर से गर्म हो गई, क्योंकि बसपा सुप्रीमो मायावती लगातार जो है जो सपा के विरोधी हैं उनको अपने पाले में करने के लिए जो है जी जान से जुट गई हैं।
हम्म जी
और यही वजह है कि वह अब फूक फूक कर और चुन चुन कर अखिलेश के गढ़ में अपने प्रत्याशी भी उतार रही हैं।
हम्म
और बात करें जिस तरह से सपा प्रमुख अखिलेश यादव दावा कर रहे हैं कि पीडीए ही अस्सी की अस्सी सीटों पर जीत हासिल करेगी और बीजेपी को हार का सामना करना पड़ेगा, लेकिन अगर देखें तो सियासी सियासी पिच पर कहीं ना कहीं अखिलेश यादव फेल होते दिख रहे हैं।
जी।
बात करें अगर स्वामी प्रसाद मौर्य की तो स्वामी प्रसाद मौर्य भी अलग हो चुके हैं, ओम प्रकाश राजभर से इसकी शुरुआत हो चुकी है और वहीं पल्लवी पटेल ने भी जो है गठबंधन टूटने का ऐलान कर दिया।
हम्म हम्म
इसके बाद संजय सिंह जनवादी पार्टी के नेता हैं और वह अखिलेश के बेहद करीबी हैं और समाजवादी पार्टी प्रमुख ने उनको मिर्जापुर से चुनाव लड़ाने का ऐलान भी किया था, लेकिन जब उनका टिकट पक्का नहीं हुआ तो संजय सिंह ने भी नाता तोड़ते हुए अखिलेश यादव पर हमले बोलने शुरू कर दिए।
हम्म हम्म
तो जिस तरह से जो राजनीतिक घटनाक्रम है वह दिनों दिन बदलता जा रहा है और कहीं न कहीं अखिलेश यादव जो उनके अपने थे, अपने सिपहसालार थे, उनको लगातार खोते जा रहे हैं।
जी
तो ऐसे में जो यूपी के चुनाव की बात करें रिया, तो यूपी का चुनाव दो धुरे में बटी हुई है, एक बीजेपी को जिताओ, एक बीजेपी को हराए, और इसी का फायदा जो है अखिलेश यादव लेना चाह रहे थे।
हम्म
लेकिन जिस तरह से उनके पार्टी के जो गठबंधन था उसमें पल्लवी पटेल, ओम प्रकाश राजभर समेत कई दिग्गज नेता अब उनका साथ छोड़ चुके हैं।
जी।
तो ऐसे में जो इनकी नया है अब डगमगा गई अखिलेश यादव की।
हम्म।
फिलहाल अखिलेश यादव लगातार कई नेताओं को पार्टी भी ज्वाइन करा रहे हैं। अभी हाल ही में जो है बी एस पी, बी जे पी और लोक दल के दर्जनों नेताओं को पार्टी में ज्वाइन कराई। लेकिन अगर बात करें आज चेहरों की तो पल्लवी पटेल का अपना एक अलग फोकस है, ओम प्रकाश राजभर का अपना अपने जातिगत वोटों पर पकड़ मानी जाती है।
जी।
वहीं इसी तरह स्वामी प्रसाद मौर्य भी हैं, उनकी भी मौर्य समाज में अच्छा दखल है। तो ऐसे में छोटभैया नेता नेता तो आ रहे हैं समाजवादी पार्टी में, लेकिन जिस तरह से जो बड़े चेहरे हैं लगातार जो है समाजवादी पार्टी से उनका नाता टूट रहा और इसी का फायदा बसपा सुप्रीमो मायावती उठाना चाह रही है और लगातार जो है पल्लवी पटेल को लेकर ऑफर दे रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और यहाँ तक कि कई ऐसी सीटें हैं जिस पर मुस्लिम प्रत्याशियों का दबदबा हो सकता है, लेकिन वहां भी बसपा सुप्रीमो मायावती ने मुस्लिम प्रत्याशियों को उतार दिया है।
जी।
और जिस तरह से बसपा सुप्रीमो मायावती जो है जातिगत लड़ाई लड़ रही है, अगर बात करें तो।
बिल्कुल मोहम्मद आसिफ, तो कई सारे जो बड़े चेहरे हैं, चाहे वो स्वामी प्रसाद मौर्य हो, पल्लवी पटेल हो, जयंत चौधरी हो, वो समाजवादी पार्टी से दूरी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब देखना ये होगा कि आखिर क्या अखिलेश यादव सिर्फ कांग्रेस के बल पर उत्तर प्रदेश में कितनी सीटें जीत पाते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी साझा।